साल्ट के बारे में कुछ जैसे कि आप जानते हैं समुद्र के पानी में नमक होता है अगर प्रित्वी पर मजूस सभी समुद्र सूख जाए तो उनसे इतना नमक निकलेगा कि उससे पूरी प्रित्वी पर करीब 500 फीट मोटी नमक की परत बिछाए जा सकती है नमक असल में मिनरल ही होते हैं जो के अमल और छार के आपस में मिलने से बनते हैं नमक को बनाने के लिए समुद्र के तड़ पर कुछ क्वैरिय बना दी जाती है जिससे समुद्र के पानी को एकटा करके समुद्र के पानी को भाब बना कर उड़ा दिया जाता है और जो बचा हुआ पदार्थ बचता है वे नमक ही होता है बाद में जिसे रिफाइन करके लोगों को बेश दिया जाता है नमक केवल समुद्र के खारे पानी से ही नहीं और भी जगे से निकाले जाते हैं जैसे कि दुनिया में नमक की बड़ी बड़ी खाने भी हैं और यह पहारों के उपर पत्थरों के रूप में भी पाये जाते हैं जीलों के किनारे यह नमक जीलों के दौरा डिपोजिट किये गए मिनरल्स के दौरा भी बनते हैं यह वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो प्ली लाइक सब्सक्राइब करिएगा थैंक यू फोर वाचिंग